इस वीडियो को एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको एक वार्निंग देना चाहूँगा। इस मूवी के बारे में लोग कहते हैं कि ये cursed है और मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा कि वो कौन सी चीज़ है जिस कारण ये मूवी cursed मानी जाती है। पर उससे पहले इस फिल्म से जुड़ी कुछ घटनाओं पर नज़र डालते हैं। 1988 में बुदापेस्ट हंगरी में एक छोटे से मूवी थिएटर में आग लग जाती है, जहां छप्पन लोग जलकर मर जाते हैं। एंड गेस what, उस थिएटर में कौन सी मूवी स्क्रीनिंग हो रही थी? Antrum. फिल्म फेस्टिवल के कुछ प्रोग्रामर्स की तो फिल्म स्क्रीनिंग के कुछ ही घंटे बाद मौत हो गई, जिसकी सबसे पहली विक्टिम है Janet Helberg. Jones Park festival की जेनेट हेलबर्ग antrum स्क्रीनिंग के 24 घंटे बाद सेजर से मर गई। दूसरा केस हुआ कोलोराडो फिल्म फेस्टिवल के टॉम स्टाइलम के साथ, जिसे अगली सुबह उसके किचन में बिजली का झटका लगा, जिस कारण उसकी मौत हो गई। तीसरा केस जो बेरिंजर। एलए ज्वाला फिल्म फेस्टिवल के जो बेरिंगर बीच में एक स्टोन फिश के ऊपर गिर गया, जिसमें उसके एब्डोमेन में एक जहरीला डंक लग गया। जो के साथ ये एक्सीडेंट दोपहर को antrum स्क्रीनिंग के कुछ ही घंटे बाद हुआ। चौथी और सबसे भयानक घटना जो हुई वो हुई नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे सैन फ्रांसिस्को में। ये film the movie that kills के टाइटल से लोकल थिएटर में स्क्रीनिंग हो गई। ऑडियंस को फिल्म के cursed होने के बारे में पहले से पता था। antrum शुरू होने के कुछ ही समय बाद ऑडियंस का मूड जॉयफुल से एंग्जाइटी में बदल गया और ये टेंशन ऑडियंस में इतना ज़्यादा बढ़ गया कि वो सभी एग्जिट की ओर भागने लगे। पर थिएटर के गेट्स मिस्टीरियसली बंद हो गए थे। सारे लोग पैनिक हो गए और एक दूसरे से लड़ने लगे, जिसमें तीस से ज़्यादा लोग घायल हो गए और एक प्रेग्नेंट लेडी की मौत हो गई। बाद में टॉक्सिसिटी टेस्ट से पता चला कि ज़्यादातर ऑडियंस ने लाइजरिक एसिड, डाइथेलेमाइड या कह लीजिए एलएसडी इंजेक्ट किया था, पर इसके बावजूद सभी ने कहा कि उन्होंने कोई ड्रग्स नहीं ली थी। आगे जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला कि एक एम्प्लॉय रिचर्ड सैमी ने उस रात पॉपकॉर्न बटर में वो ड्रग्स मिला दिए थे। इस आखिरी घटना के बाद फिल्म अचानक से गायब हो गई, बट सालों बाद इस फिल्म के प्रोड्यूसर्स को कनेक्टिकट के स्टेट्स ऑक्शन में इसकी सोल कॉपी मिली, जिससे कि ये फिर से पब्लिक के सामने आ गई। So I am presenting you the explanation of Antrum, the deadliest film ever made. Movie की शुरुआत में ऑर्ली एंड नेथन अपनी मॉम के साथ डॉक्टर के पास आते हैं अपनी कुतिया मैक्सिन को इंजेक्शन देकर मारने के लिए, क्योंकि मैक्सिन ने नेथन के हाथ में बहुत जोर से काट दिया था। मैक्सिन को इंजेक्शन देने के बाद वो उसके गले का पट्टा निकाल देते हैं और घर की ओर जाने लगते हैं। रास्ते में नेथन अपनी मॉम से पूछता है कि क्या मैक्सिन हेवन में जा चुकी है, तो उसकी माँ जवाब देती है कि वो हेवन में नहीं है क्योंकि वो बुरी थी। और ये बात नेथन के दिमाग में बैठ जाती है, जिस कारण उसे मैक्सिन से रिलेटेड बुरे सपने आने लगते हैं कि वो नर्क की आग में जल रही है और डीमन ने उसे कैद कर लिया है। तो कुछ हफ्तों बाद ऑर्ली नेथन को अपने साथ घर से दूर एक जंगल के बीच लेकर आ जाती है, जहां लोग अपने मरे हुए रिश्तेदार या पेट्स की याद में कुछ चीजें रख दिया करते हैं।
ऑरली नेथन से आइकी की एक बुक निकालने को कहती है और उसे पढ़ने के बाद वो कहती है कि जंगल में एंटर करने से पहले उन्हें कुछ ऑफर करना होगा, कुछ ऐसा जो उनके लिए बहुत खास है। तो नेथन मैक्सिन के गले का पट्टा वहां रख देता है और वो आगे बढ़ने लगते हैं। ऑरली कहती है कि ये वही जगह है जहां डेविल ने पहली बार कदम रखा था जब उसे हेवन से निकाल दिया गया था, और इसी जगह से उन्हें हेल में जाने का रास्ता मिलेगा। फिर वो सारे धर्मों के साइन को रख देते हैं और बुक में देखकर प्रोटेक्शन प्रेयर पढ़ने लगते हैं। ऑरली कहती है कि वो जितना बड़ा गड्ढा खोदेंगे वो हेल के उतने ही नजदीक आ जाएंगे और हर लेयर के बाद जंगल अंधेरा होता जाएगा। उसके बाद वो जब उस जगह खुदाई करते हैं तो नेथन गड्ढे में सर रखकर कुछ सुनने लगता है और कहता है कि वो फर्स्ट लेयर में आ चुके हैं। इतनी देर मेहनत करने के बाद उन्हें भूख लगने लगती है तो ऑरली और नेथन अपने साथ लाए कुछ खाने में से थोड़ा खाना लेकर चट्टान पर आ जाते हैं और थोड़ी देर वहीं आराम करते हैं। वापस लौटते समय उन्हें दूसरी तरफ एक आदमी दिखता है जो वहां सुसाइड करने आया था, लेकिन वो जैसे ही खुद को चाकू मारने वाला होता है नेथन डर के मारे चिल्ला देता है और उन्हें देखकर वो आदमी अपना सामान लेता है और वहां से चला जाता है। ऑरली और नेथन वापस टेंट में आ जाते हैं और खुदाई जारी रखते हैं। तभी नेथन को वहां एक पिस्टल मिलता है जिसे ऑरली धीरे से साइड में रख देती है। रात में वो टेंट के अंदर आ जाते हैं और जब नेथन अपने दांत ब्रश करने से मना कर देता है तो ऑरली उसे सरबरस के बारे में बताती है कि नर्क के दरवाजे पर सरबरस पहरा देता है। उसके तीन सर हैं और वो बहुत खूंखार है। सरबरस शैतानी प्राणियों को नर्क से बाहर जाने से रोकता है और जिंदा जीवों को नर्क के अंदर नहीं आने देता। सरबरस चेन से बंधा हुआ है जो कि फिफ्थ लेयर में है। हालांकि उसे किसी के आने की भनक लग जाती है अगर कोई स्मेल करता है। ये सुनकर नेथन तुरंत ब्रश करने के लिए बाहर चला जाता है। नेथन जब ब्रश करने के लिए तालाब के पास आता है तो उसे वहां एक नेकेड लड़की बोट पर दिखाई देती है। नेथन डर के मारे टेंट में आ जाता है जहां उसे फिर से बुरे सपने आने लगते हैं। अगली सुबह जब ऑरली खुदाई कर रही होती है तो नेथन उससे कहता है कि वो सेकेंड लेयर में आ चुके हैं और जब ऑरली नेथन से पूछती है कि उसे ये कैसे पता चला तो नेथन कहता है कि उन्होंने उसे बताया। ऑरली जब नेथन के हाथ देखती है तो उसके पूरे हाथ में खरोंचने के निशान थे, जिसे देखकर ऑरली बहुत ज्यादा डर जाती है। वो उसके हाथों पर थोड़ा पानी डाल देती है। फिर वो मैक्सिन को ढूंढने जंगल के अंदर चले जाते हैं। ऑरली कहती है कि उन्हें मैक्सिन की कोई चीज ढूंढनी होगी, तब जाकर वो उसकी आत्मा को नर्क से बाहर निकाल सकते हैं। और वो चुपके से जाकर मैक्सिन के पट्टे को पत्तियों के बीच छिपा देती है, जिसे उसने पहले ही अपने बैग में रख लिया था। नेथन सामने की ओर किसी चीज को घूरे जा रहा था और वो कहता है कि वो थर्ड लेयर में आ चुके हैं, मानो उसे किसी तरह ये बात पता चल रही हो। ऑरली नेथन को मैक्सिन का पट्टा ढूंढने को कहती है, पर वो उसकी बात नहीं सुनता और ऊपर की ओर भागने लगता है। ऑरली उस पट्टे को रख लेती है और नेथन को रोकने लगती है, पर वो दोनों किसी गैराज वाली जगह पर आ जाते हैं जहां ढेर सारी टूटी हुई कार्स पड़ी हुई थी और सामने एक बड़ा सा सैटेनिक स्टैचू था जिसके सामने दो आदमी जानवरों को काट रहे थे।
थोड़ी देर बाद उस सैटेनिक स्टैचू के अंदर से आवाज़ें आने लगती है, जो कि एक प्रकार का चूल्हा था, जिसके अंदर उन दो लोगों ने उसी आदमी को बंद कर दिया था जो वहाँ सुसाइड करने आया था, और वो दोनों उसे पकाकर खाने वाले थे। ये सब देखकर ऑर्ली नेथन को पकड़ती है और वहाँ से भागने लगती है। ऑर्ली और नेथन तालाब में पड़े एक बोट पर बैठ जाते हैं और दूसरे किनारे पर आ जाते हैं, लेकिन वो जैसे ही आगे बढ़ते हैं ऑर्ली और नेथन देखते हैं कि वो वापस घूमकर उसी जगह पर आ गए हैं। तभी नेथन को एक टूटी हुई चेन दिखाई देती है और कुत्तों के गुर्राने की आवाज़ें भी आती है, तो वो डरकर चिल्लाने लगता है। ऑर्ली उसे शांत रहने को कहती है और नेथन को टेंट के अंदर ले आती है। नेथन कहता है कि सर्बरस अपनी चेन्स तोड़कर आज़ाद हो गया है और वो उन्हें मारने के लिए थर्ड लेयर में आ चुका है, पर इस बार ऑर्ली उसे सच बता देती है कि ये सब उसकी बनाई कहानी है, सर्बरस सच नहीं है, ना ही आइकी की वो बुक। दरअसल ये सब ऑर्ली की बनाई कहानी थी और वो बुक भी उसी ने लिखी थी, क्योंकि नेथन को ऐसा लग रहा था कि मैक्सिन की आत्मा नर्क में है, तो अगर वो उसकी आत्मा को वहां से बाहर निकाल लेते हैं तो शायद उसके बुरे सपने आना बंद हो जाएं। इसलिए ऑर्ली ने यह सारा ड्रामा किया। लेकिन ये बात जैसे नेथन के दिमाग में बैठ गई हो कि ये सब सच है और उसने सर्बरस को देखा है और उसने आइकी को भी देखा है, जिसने उसे बताया कि ऑर्ली उसे मैक्सिन के पट्टे को लेकर बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करेगी। और ये बात सुनकर ऑर्ली थोड़ा घबरा जाती है, क्योंकि थोड़ी देर पहले वो ठीक ऐसा ही करने की कोशिश कर रही थी। तभी बाहर से चेन्स की आवाज़ें आने लगती है, मानो सर्बरस आज़ाद होकर घूम रहा हो। तो वो डरकर टेंट से बाहर निकल जाते हैं और एक पेड़ पर चढ़ जाते हैं। डर के मारे उन्हें पूरी रात पेड़ पर ही बितानी पड़ती है और सुबह जब ऑर्ली की आंखें खुलती है तो वो देखती है कि वही दोनों बदमाश लोग आकर पूरे जगह की छानबीन कर रहे हैं। ऑर्ली धीरे से पेड़ से उतरकर पीछे की ओर जाने लगती है, पर तभी नेथन एक स्टिक लेकर उनके सामने आ जाता है और नेथन को बचाने के लिए ऑर्ली जैसे ही उनकी ओर भागती है वो उन्हें पकड़ लेते हैं। वो दोनों ऑर्ली और नेथन को उसी जगह लेकर आ जाते हैं जहां उन्होंने उस चाइनीज आदमी को मारा था। फिर वो नेथन को भी उसी सैटेनिक स्टैचू के अंदर डाल देते हैं और नीचे से आग लगा देते हैं। ऑर्ली एक पिंजरे में बंद थी, पर नेथन को अंदर जलता हुआ देख वो पिंजरे को जोर जोर से मारने लगती है, जिससे कि पिंजरे का एक साइड टूट जाता है और वो बाहर निकलकर टेबल पर रखी गन उठा लेती है और उनमें से एक को शूट कर देती है। फिर वो नेथन को बाहर निकालती है और भागने को कहती है। नेथन वापस जंगल की ओर भाग जाता है और ऑर्ली उस दूसरे आदमी को भी शूट कर देती है। नेथन जब जंगल की ओर आता है तो उसे फिर से चेन्स की आवाज़ें आने लगती है, पर असल में वो कोई तीन सर वाला सर्बरस नहीं था, बल्कि एक नॉर्मल सा कुत्ता था जिसका पैर फंदे में फंस चुका था। नेथन उसकी मदद करता है और उसे उस चेन से आज़ाद कर देता है और वो कुत्ता जाने से पहले एक बार नेथन की ओर देखता है। मूवी की स्टोरी यहीं पर एंड हो जाती है, क्योंकि नेथन के मन में जो बात बैठ गई थी कि मैक्सिन की आत्मा नर्क में है, वो इस कुत्ते को आज़ाद करने से हट जाती है और अब शायद उसे बुरे सपने भी नहीं आएंगे। इस तरफ ऑर्ली जब जंगल में आती है तो वो हाइलूजिनेट करने लगती है और उसे मॉन्स्टर्स दिखाई देने लगते हैं, तो वो डरकर टेंट के अंदर छिप जाती है। तभी उसे बाहर से चेन्स की आवाज़ें आने लगती है। तो इस बार ऑर्ली को लगता है कि ये सच में सरबरस है, तो वो बाहर की ओर गन तान देती है, पर ये नेथन था जो उस कुत्ते की चेन्स को हाथ में लिए टेंट की ओर बढ़ रहा था। ऑर्ली ट्रिगर दबाने ही वाली होती है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है। पर वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो इस मूवी को cursed बनाती है? वो है इस मूवी में दिखाया गया astaroth का साइन, जो पूरे मूवी के दौरान 170 बार दिखाया गया था। astaroth डीमन के बारे में जानने के लिए आप मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हैं और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और भी ऐसी movie explanation देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Horror Phobia को।